नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों आज की जो अपडेट है आप लोगों की इसरो की अप्रेंटिस की है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर उस जो है कैटेगरी में। और एक चीज़ आपको बता दूं, इस विभाग से अप्रेंटिस अगर आप करते हैं तो ये मत सोचना कि ये विभाग आप लोगों को आगे चल के नौकरी में बेनिफिट दे देगा। ऐसा कोई भी जो है अभी प्रोविज़न नहीं आया इनकी साइड से। जैसे कि आप लोग जानते ही हैं, रेलवे से अगर आप अप्रेंटिस करते हैं तो आप लोगों को जो है एक वेटेज मिलता है, बेनिफिट मिलता है। आप इंडियन नेवी से करते हैं तो आपको वहाँ पर मिलता है। इसके अलावा माझगांव डॉक से करते हैं, ओएफबी से करते हैं तो वहाँ पर बेनिफिट मिलता है। लेकिन इसरो ने ऐसा कोई भी अभी तक प्रोविज़न या कुछ कंडीशन नहीं निकाली है जिसमें आप लोगों को इस कैटेगरी में यहाँ से अप्रेंटिस करने पर बेनिफिट मिलेगा। तो अब आप लोग डिसाइड कर लो, अगर आपको लर्निंग पर्पज़ के लिए जाना है तो आप जाइए, और अगर आपको रेलवे में बेनिफिट चाहिए, ओएफबी में चाहिए, इंडियन नेवी में चाहिए, माझगांव डॉक में चाहिए, तो वहाँ पर आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। हाँ, हालांकि कुछ विभाग ऐसे होते हैं जो किसी भी विभाग से अप्रेंटिस करने पर मौका दे देते हैं नौकरी के टाइम पर, तो आप जो है यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने अभी लास्ट PPO ट्रेड की एक वैकेंसी निकाली थी जिसमें अप्रेंटिस के बाद तुरंत आपकी नौकरी लग जाएगी। तो वहाँ पर जो PPO ट्रेड है उसकी जो लिंक है, प्लास्टिक प्रोसेसिंग की बात कर रहा हूँ मैं, उसकी वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वह वीडियो देखें और अगर आपकी वह ट्रेड है तो अप्लाई कीजिए। अब मैं इस पे आता हूँ। एक अच्छी चीज़ है यहाँ पर S C V T, N C V T दोनों को मौका दिया है। और एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर Offline Form है, Online Form नहीं है। बट Online के लिए आपको एक छोटा सा काम करना पड़ेगा, अप्रेंटिस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ट्रेड की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक पोस्ट थोड़ी सही है, फिटर की सैंतालीस के आसपास है। बाकी आप स्टाइपेंड स्ट्रक्चर देख लें, कुछ बच्चे सैलरी बोलते हैं, सैलरी मत बोला करो, ट्रेनिंग के टाइम पे मिलने वाला पैसा स्टाइपेंड कहलाता है। टर्नर की बीस है, आर एन ए सी की अट्ठारह, मशीनिस्ट की बीस है, एम एम वी की दस है, इलेक्ट्रिशियन की आपको दस दिख जाएगी, इलेक्ट्रोप्लेटर की ट्रेड है चार, कोपा वाले बच्चे पचास हैं, वेल्डर की छः है, डीजल मैकेनिक दस, प्लम्बर की ग्यारह, फाउंड्री मैन की नहीं निकलती है बट इस बार निकली है, फाउंड्री मैन के बच्चे भी कम है, तीन पोस्ट है, रोड्समैन मैकेनिकल अट्ठाईस है, लैब असिस्टेंट बीस है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, अगर आपने यहाँ से अप्रेंटिस कर ली, ध्यान रखना कि आप कहीं से जीवन में फिर अप्रेंटिस नहीं कर पाओगे। तो एक बार मन बना लो, एक बार डिसाइड कर लो कहाँ से करनी है। जिनकी परसेंटेज अच्छी है मैं उनको रेलवे रिकमेंड करूँगा, और जिनकी परसेंटेज कम है वो इसका फॉर्म अप्लाई कर दो जी, क्योंकि उनका रेलवे में होना संभव नहीं है। बाकी अगर आपका मन कहीं से भी अप्रेंटिस करने का तो फिर आप कोई भी एरिया चूज़ कर सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर सिर्फ ITI पास होना, दसवीं का क्राइटेरिया नहीं दिया। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक कंडीशन अच्छी है, S C V T, N C V T दोनों को मौका है।
और यहाँ पर कुछ कंडीशन दे रखी है, एज तीस साल मैक्सिमम दे रखी है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस के बेस पे, यानी कि इस डेट पे आपकी एज इससे कम नहीं होनी चाहिए और इससे मतलब अट्ठारह से कम नहीं होनी चाहिए और तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखना इस चीज़ का। तो तीस साल मैक्सिमम एज है, वैसे रेलवे तो आपको चौबीस ही देता है लेकिन यहाँ पे तीस है, बाकी जो रिलैक्सेशन है वो आपको मिलेगा। इसके अलावा जो जो डॉक्यूमेंट है वो आपको सारी कंडीशन यहाँ पे दे रखी है। ये इनका एड्रेस है प्रॉपर जहाँ पर आप लोगों को फॉर्म को पहुँचाना है चार चार दो हज़ार बाईस से पहले। मेरी कोशिश रहेगी कि आज रात में मैं फॉर्म की वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूँ ताकि आप जो है इसका मंडे तक जो है फॉर्म पहुँचा दो, क्योंकि आज सैटरडे है, या फिर कोशिश करूँगा कल आफ्टरनून तक आपको फॉर्म की वीडियो मैं प्रोवाइड कर दूँ। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच। और बस मैं फॉर्म आपको दिखा दूँ, ये रहा फॉर्म, इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, परेशान मत होना। मैं कुछ कॉलम रिसर्च कर लूँ, उसके बाद या तो अपने इस चैनल पे या फिर जो हमारा दूसरा चैनल है गौरव जंक्शन, उस पर आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगा। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और एक कर्नाटका एरिया में जो है ITI वाले बच्चों के लिए नौकरी निकली है, I will try कि इवनिंग तक आपको जो है मैं उसकी भी इन्फॉर्मेशन दे दूँ। बाकी इसरो की अप्रेंटिस कौन-कौन करना चाहते हैं, कौन-कौन बच्चे इच्छुक हैं, मुझे ज़रूर बताना। और हमारी मेंबरशिप जो है वो ज्वाइन आप आई होप कि आप लोगों ने कर ली होगी, नहीं करी तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको पहले नंबर पे दूंगा, दूसरे नंबर पे नोटिफिकेशन, तीसरे नंबर पे फॉर्म का लिंक दे दूंगा, सो that आप मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सको और आप लोग जो है फॉर्म और नोटिफिकेशन भी देख सको। चौथे नंबर पे आपको मैं जो लास्ट PPO वाली वैकेंसी निकली थी अप्रेंटिस विद नौकरी, उसका लिंक दे दूंगा, सो that आप वो भी देख सको। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए सो that आपको आने वाले नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहे। बाकी किसी प्रकार की समस्या है तो कमेंट बॉक्स आपके सामने है, प्लीज़ अपना जो भी इशू है मेंशन जरूर करना, मैं ट्राई करूंगा कि आपको उसका आउटपुट दे सकूं। धन्यवाद।